मित्रों, अपने बीच भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता भगवान जगन्नाथ की धरती के डॉक्टर sambit patra जी आपको संबोधित करेंगे। मेरा सादर अनुरोध है डॉक्टर पात्रा से कि आपको संबोधित करें। माननीय संबित जी।
धन्यवाद संजय मयूख जी। आप सबका बहुत धन्यवाद कि एक रविवार के दिन भी आज आप सब यहाँ मौजूद हैं। विषय भी बहुत महत्वपूर्ण है। It's a very serious issue that we are going to brief you in. This is about the assets of a non performing asset. Hindustan की राजनीति में rahul gandhi जी किस प्रकार के एसेट हैं वो हम सब जानते हैं और कई बार उनको नॉन परफॉर्मिंग एसेट के रूप में भी बताया गया है। किस प्रकार उनके एसेट्स में लगातार बढ़ोतरी हुई है उस विषय में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है। और सबसे महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि इलेक्शन सीजन चल रहा है, लोग नॉमिनेशन फाइल कर रहे हैं, इलेक्शन एफिडेविट्स भरे जा रहे हैं, नॉमिनेशंस भरे जा रहे हैं। Let me tell you, people this time in the country and Bharatiya Janata Party in particular will keep a telescopic view on the nomination of Mr. Rahul Gandhi. जब वो, पता नहीं वो कहां से लड़ेंगे, आज तो हमने देखा कि शायद अमेठी से भी जा सकते हैं, कहीं और जाने की प्लान कर रहे हैं, डरे हुए हैं। जहां से भी नॉमिनेशन भरेंगे हम एक टेलीस्कोपिक व्यू उनके नॉमिनेशन के ऊपर रखेंगे, क्योंकि जो खुलासा हम अभी करने वाले हैं वो बहुत गंभीर है। और ये सारे खुलासे कुछ तो हमने तथ्यों को मीडिया के माध्यम से, कुछ कोर्ट से और कुछ विसल ब्लोअर्स से लिए हैं और उसको कोलेट किया है जो एफिडेविट rahul gandhi जी ने 2004 में, 2009 में और 2014 में भरे थे। This is about four ways through which Mr. Rahul Gandhi has increased his assets. चार तरीकों से उन्होंने एसेट्स को बढ़ाया है। पाहवा के विषय में आपने देखा था कि land dealings, dubious land dealings हुई थी और पाहवा नामक व्यक्ति एच एल पाहवा, उसके विषय में हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था। दूसरा फार्म हाउस, इसमें rahul gandhi और उनकी बहन श्रीमती प्रियंका वाड्रा दोनों संलिप्त हैं, उस विषय में बताया जाएगा कि किस प्रकार उनके फार्म हाउस से पूरी तरह से करप्शन चलता था। तीसरा यूनिटेक, एक ऐसी आ, कंपनी जिसका नाम टू जी स्कैम में आ चुका है, उस कंपनी के विषय में और वहां से कैसे पैसे कमाए गए हैं उसके विषय में बताया जाएगा। बैकऑप्स, लंदन में एक कंपनी थी जो 2004 में rahul gandhi जी ने जिक्र किया था, वहां से किस प्रकार घपलती हुई है उस विषय में आपको बताया जाएगा। By and large it is profiteering from scams, dubious deals, links with arm dealers and hiding facts from election affidavits.
और इतना आपको बता दें कि ये केवल और केवल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस एक कड़ी का हिस्सा है। We'll have a series of such press conferences because such is the volume of corruptions of Mister Rahul Gandhi. पहला, पाहवा वाले विषय में आपको पता था, इससे पहले मैं आपको बता दूं 2004 में rahul gandhi जी के पास जो कुल एसेट था वो लगभग 50 लाख का था, 50 से 55 लाख का एसेट rahul gandhi जी का था। 2009 में rahul gandhi जी का 50 लाख से बढ़कर 2 करोड़ से ऊपर की एसेट होती है और 2014 में वो 9 करोड़ की एसेट बन जाती है। और rahul gandhi जी कोई प्रोफेशनल नहीं है, कोई डॉक्टर, इंजीनियर, चार्टर्ड अकाउंटेंट इत्यादि नहीं है कि वो कोई फर्म चलाते हों। rahul gandhi जी की जो भी अर्निंग है वो सिर्फ एमपी, सांसद की सैलरी के रूप में है, इसलिए अकाउंटेबिलिटी एक बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर है। एचएल पाहवा से, और इसमें मैं यह भी ऐड कर दूं कि 2011-12 में 155 करोड़ एसोसिएटेड जर्नल लिमिटेड का जो बकाया rahul gandhi के पास था उन्होंने चुकाया नहीं था, और इसलिए 100 करोड़ रुपए का इनकम टैक्स का नोटिस उनको और उनकी माताश्री आदरणीय सोनिया जी को सर्व हुआ है। यह भी आपको बता दें, यह सब छुपाया गया था। पाहवा वाले केस में, एचएल पाहवा वाले केस में किस प्रकार से सीसी थम्पी, आर्म्स डीलर संजय भंडारी, ये सारे लोग इन्वॉल्व थे। और इसमें एक छोटा सा मॉडस ऑपरेंडाई, मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा क्योंकि ये केस ऑलरेडी आपके पास है। मॉडस ऑपरेंडाई है लैंड डीलिंग्स में कि एक व्यक्ति है पावा जो कि एक डूबियस व्यक्ति है, उससे आप लैंड खरीदते हैं। कितने में खरीदते हैं? 20-25 लाख में लैंड खरीदते हैं। आप भी खरीदते हैं, अर्थात rahul gandhi, प्रियंका जी भी खरीदती हैं, रॉबर्ट वाड्रा भी खरीदते हैं। और फिर ये क्या करते हैं, कुछ चंद महीनों के बाद उसी जमीन को जो पाहवा जी से खरीदी गई थी, पाहवा को ही बेच देते हैं करोड़ों में। लाखों में खरीदो, उसी जमीन को उसी व्यक्ति को करोड़ों में बेचो। ये भी अजीब डीलिंग है, आप देखिए। और पाहवा इस पूरे विषय के लिए पैसे जनरेट करोड़ों में बेचेंगे तो पाहवा को करोड़ों रुपए देने पड़ेंगे ना rahul gandhi को, सोनिया जी को और, अ, आई मीन, अ, सोनिया जी के दामाद रॉबर्ट वाड्रा को और प्रियंका जी को, तो कहां से देंगे? तो पाहवा पैसा लेता था सीसी थम्पी से, जिसके विषय में स्मृति ईरानी जी ने बताया था। सीसी थम्पी पैसा लेता था आर्म्स डीलर संजय भंडारी से। तो ये एक पूरा चेन था डूबियस लैंड डीलिंग की, इसके विषय में आपको पता है। अब आते हैं दूसरी कमाई, फार्म हाउस। फार्म हाउस की कमाई आप सुनिए जरा, आंख फटी की फटी रह जाएगी कि किस प्रकार से ये परिवार, ये एकमात्र ऐसा परिवार है मित्रों, कोई काम नहीं करती है ये परिवार, सूती कपड़े पहनते हैं, कोई काम नहीं करती है, मगर करोड़ों खरबों रुपए न जाने कहां से छप्पड़ फाड़ के इनके पास आ जाती है। कहां से आती है ये पैसे, ये खुलासा हम कर रहे हैं। एक फार्म हाउस है, कहां है ये फार्म हाउस? दिल्ली में। दिल्ली में कहां है? मेहरौली में है। कितना बड़ा है फार्म हाउस? चार दशमलव छह नौ एकड़, लगभग 5 एकड़ का ये फार्म हाउस है। और इस फार्म हाउस में कौन रहते हैं, कौन मालिक है फार्म हाउस के?
राहुल जी और प्रियंका जी, भाई बहन दोनों इस पाँच एकड़ के फार्म हाउस के मालिक है। और इस फार्म हाउस का नाम क्या है? <laughs> ये फार्म हाउस का नाम भी उन्होंने इंदिरा फार्म हाउस रखा है। मतलब उस फार्म हाउस, अपने घर का फार्म हाउस का नाम भी अपने परिवार के नाम पे रखा है, इंदिरा फार्म हाउस। और इस फार्म हाउस को 2013 में रेंट पे दिया जाता है। और रेंट पे किसको दिया जाता है? Financial technologies India limited FTIL को रेंट पे दिया जाता है। और ये जो रेंट पे दिया जाता है एफटीआईएल को, ये एफटीआईएल क्या है? एफटीआईएल एक ऐसी कंपनी है जो national spot exchange limited NSEL की फॉरवर्डिंग कंपनी है, सपोर्टिंग कंपनी है। ये एनएसईएल एक कंपनी है जिसको ये एफटीआईएल ये सपोर्ट करती है। एनएसईएल मैंने इसलिए कहा क्योंकि आप सबको याद होगा एनएसईएल एक बहुत बड़ा स्कैम हुआ था। आप सबको याद होगा 2013 के अंदर भगदड़ मची थी देश में एनएसईएल स्कैम के कारण, नेशनल स्पॉट एक्सचेंज लिमिटेड। अब ये एफटीआईएल को जो दिया गया, कितने में दिया गया किराए पे? भाई बहन ने कितने में किराए पे दिया? 6.7 लाख रुपीस पर मंथ, 6.7 लाख रुपया प्रति महीने के किराए पे दिया गया। और ऐसे नहीं कि किराए पे दे दिया तो प्रति महीने पैसे आएँगे, ऐसे नहीं है। उन्होंने कहा पैसे पहले सब डिपॉजिट कर दो और एक बड़ा रकम पहले डिपॉजिट कर दो। वो सबको अपने जैसे सोचते हैं कि तुम भाग जाओगे तो क्या होगा। तो इसलिए चालीस दशमलव दो शून्य लाख रुपए, forty point two zero lakh rupees was first deposited by cheque. Cheque के माध्यम से दो चेक दिए गए, बीस दशमलव दस लाख रुपए के दो दो चेक देके राहुल जी और प्रियंका जी को ये रकम एफटीआईएल ने डिपॉजिट कर दिया इंदिरा फार्म को कि हम इतना रकम आपको देते हैं और ये रकम इंटरेस्ट फ्री है। चालीस दशमलव दो शून्य लाख रुपए इंटरेस्ट फ्री हम आपके पास आपके घर में रख देते हैं ताकि आप उसमें से हर महीने लगभग सात लाख रुपए निकाल ले जो आपका रेंटल बनता है। ऐसा आपने कभी दुनिया में सुना है? एक फर्जी कंपनी जिसने एनएसईएल स्कैम किया, इतना बड़ा स्कैम हुआ, उसको रेंट दिया। बंधुओं, अब असली बात है, ये एनएसईएल स्कैम कब हुआ था, कब उजागर हुआ? July 2013 was the time when this NSEL scam came to the public front. Public को ये एनएसईएल स्कैम के बारे में, पूरा विश्व को इस एनएसईएल स्कैम के बारे में, जो करोड़ों का स्कैम था, मैं स्कैम के डिटेल में मैं नहीं जाऊँगा, rahul gandhi जी जानते हैं कि उनकी परिवार कौन से स्कैम में लिप्त थी। यह स्कैम 2013 जुलाई में जनता के सामने आया और ये कंपनी 2008 से जब यूपीए की सरकार आई थी तब से ये कंपनी चल रही थी, तब से स्कैम कर रही थी, 13 में सामने आया। मार्च 2018 modi जी की सरकार बनने के बाद इस कंपनी एफटीआईएल पे रेड हुआ सीबीआई का और जिग्नेश शाह के ऑफिस उन पर भी रेड हुआ। अब एनएसईएल स्कैम मैंने कहा दो, 2013 जून में आया। rahul gandhi और प्रियंका जी ने यह फार्म हाउस इस कंपनी को रेंट में किस ड्यूरेशन में दिया? जनवरी 2013 से अक्टूबर 2013, मतलब जून 2013 में पब्लिक डोमेन में आता है। शायद मैंने कहीं गलती से जुलाई बोल दिया था, ये जून है। जून 2013 में पब्लिक डोमेन में आता है और जनवरी 2013 से अक्टूबर 2013 तक इस फार्म हाउस को रेंट पे दिया गया एफटीआईएल कंपनी को, जो कि स्कैम की मास्टरमाइंड कंपनी थी। Question is, mister Rahul Gandhi, why were you profiting from a scam? एक स्कैम चल रहा था, एनएसईएल स्कैम चल रहा था, जिस समय आप ही की एजेंसीज पूछताछ कर रही थी, देश के सामने यह विषय आ चुका था, उसी कंपनी को आप लोन मतलब रेंट देते हैं, उनसे एक 40 लाख रुपए का रकम अपने घर पे, अपने अकाउंट पे रखवाते हैं, इंटरेस्ट फ्री रखवाते हैं, लगभग 7 लाख रुपए की रेंटल उनसे प्राप्त करते हैं। Is this not profiteering from a scam? और आपको बताएं, ये congress सरकार एनएसईएल को एग्जेम्प्ट उन्होंने किया था from complying with the provisions of forward contracts regulations act. जुलाई 5 2007 को इन्होंने इस कंपनी को फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट से एग्जेम्प्ट कर दिया था। तो कहीं ना कहीं ये पूरी कंपनी और इनकी संलिप्तता congress पार्टी और उनकी सरकार से रही थी और डायरेक्ट पैसे, ब्लैक मनी को एक तरह से वाइट करने की जो कोशिश रेंटल के माध्यम से किया गया, वो हमने आपको दिखाया। बंधुओं, ये एफटीआईएल का एकमात्र ऐसा केस नहीं है। मैं एक और खुलासा करने वाला हूं और ये कड़ी है, इसलिए मैं थोड़ा सस्पेंस बिल्ड करते हुए करूंगा ताकि आप लोग अगले रविवार को भी आ सके। देखिए, ऐसा है कि ये तो एफटीआईएल को 2013 में इन्होंने रेंट में दिया, मगर बंधुओं उससे पहले 2007-8 फाइनेंशियल ईयर 2007-8 से 2012-13 तक, 7-8 से 2012-13 तक इसी फार्म हाउस को, इंदिरा फार्म हाउस, मेहरौली में जो इंदिरा फार्म हाउस है, इसी फार्म हाउस को एक और इंडस्ट्रियल हाउस को रेंट पे दिया गया था और 3 करोड़ रुपए रेंटल कमाए गए थे। 3 करोड़ रुपए 2007-8 से 2012-13 तक 3 करोड़ रुपए इसी छोटे से फार्म हाउस से भाई बहन ने कमाए थे, 3 करोड़ रुपए। और आपको बता दूं, आश्चर्य का विषय है, जिसको रेंट पे दिया गया था वो रहते नहीं थे फार्म हाउस पे, भाई बहन ही रहते थे फार्म हाउस में। Farm house was the destination of recreation of the family, उसमें कोई रेंटल में रहता नहीं था, रेंटल में चढ़ा हुआ था किसी और बड़े इंडस्ट्रियल हाउस के नाम, जिससे इनको प्रॉफिटियरिंग करनी थी, उनके स्कैम को ढकना था। 3 करोड़ रुपए इस 2007-8 से 2012-13 के बीच प्रॉफिट कमाया गया, 3 करोड़ रुपए। द क्वेश्चन इज, राहुल जी, ये क्या चल रहा है?
तीन तीन करोड़। और अब मैं जो बोलने वाला हूं आप चौंक जाएंगे। आप जानते हैं राहुल, मैंने इलेक्शन एफिडेविट की बात की, अब आता है इलेक्शन एफिडेविट। rahul gandhi जी ने अपने इलेक्शन एफिडेविट में अपनी इस प्रॉपर्टी इंदिरा फार्म हाउस जो दिल्ली के मेहरौली में मौजूद है, उसका कॉस्ट कितना लिखा है? उसका कॉस्ट लिखा है नौ लाख रुपए। इस फार्म हाउस का कॉस्ट है नौ लाख रुपए और उससे आप रेंटल अर्न करते हो जो कि चार से नौ गुना अधिक है उसके रेट से। करोड़ों रुपए का रेंटल अर्न हो रहा है, इसकी प्राइस नौ लाख रुपए है। आप सोचिए, Rahul has yet again thought that people of this country are Rahul Gandhi. They won't understand. But लोग सब समझ रहे हैं कि नौ लाख की प्रॉपर्टी दिखाकर आप करोड़ों करोड़ों कमाए जा रहे हो, वह भी स्कैमस्टर्स को आप रेंट पे देके। इंडियन एक्सप्रेस एक बहुत प्रतिष्ठित अखबार है, उन्होंने एक रिपोर्ट सबमिट किया था, वो पब्लिक डोमेन में भी आया था। उसके बाद कुछ विसल ब्लोअर्स और भी विषयों के साथ सामने आए। मैं खुलासा करने वाला हूं। अब दो तो पाहवा जी का हो गया, पाहवा से किस प्रकार से लैंड डील हुआ, फार्म हाउस का हो गया। अब हम आते हैं तीसरे तरीके से पैसे कमाने का जो उपाय है rahul gandhi जी का और प्रियंका वाड्रा जी का, उसको उजागर करने का। अक्टूबर 2010 क्या होता है? अक्टूबर 2010 में, अक्टूबर 2010 में rahul gandhi दो कॉमर्शियल प्रॉपर्टी खरीदते हैं। कितने कितने का है? एक कॉमर्शियल प्रॉपर्टी एक दशमलव चार चार करोड़ का है और दूसरी कॉमर्शियल प्रॉपर्टी पांच दशमलव तीन छह करोड़ का है। कहां खरीदते हैं rahul gandhi ये कॉमर्शियल प्रॉपर्टी? गुरुग्राम, यहां से ज्यादा दूर नहीं है, गुरुग्राम में खरीदते हैं। और कहां? सिग्नेचर टावर्स टू। देखिए हमारे पास सारी जानकारी है और अगर हम गलत हैं तो rahul gandhi जी डिफेमेशन का केस करें, हम ये चैलेंज भी करते हैं। सिग्नेचर टावर्स टू और सिग्नेचर टावर टू का प्रोप्राइटर कौन है? यूनिटेक। यूनिटेक से गुरुग्राम में सिग्नेचर टावर टू में दो प्रॉपर्टी खरीदी जाती है, 1.44 करोड़ और दूसरी 5.36 करोड़, लगभग कितना 7 करोड़ के आसपास हुआ। हमारे पास एग्रीमेंट सेल डीड के वो कागज आ गए और आपको जान के आश्चर्य होगा कि उसमें जो पेमेंट की गई है वो लगभग चार करोड़ या चार करोड़ से थोड़ा कम का पेमेंट किया गया है। सात करोड़ से अधिक की प्रॉपर्टी, उसकी रजिस्ट्री इत्यादि है, सात करोड़ से अधिक की प्रॉपर्टी आप मात्र अपने एग्रीमेंट में चार करोड़ रुपए देते हो, बाकी कोई कागज दिखाती नहीं है कि उसके ऊपर का अमाउंट पेड हुआ है। अब चलो चार करोड़ दे दिया, ये इतने आसानी से चार करोड़ देने वाले लोग भी नहीं है। चार करोड़ पे क्या किया है ये आप सुनिए। इन्होंने चार करोड़ जो दिया है वो फाइनेंशियल ईयर 2010-11 से 2014-15 तक ये जो पैसे चार करोड़ का है उसमें इंटरेस्ट इनकम लिया है कि चार करोड़ ले लो, सात करोड़ की प्रॉपर्टी तुम्हारी मेरे पास है, ये चार करोड़ मैं एडवांस पेमेंट कर रहा हूं मगर इस पे तुम इंटरेस्ट देना।
चार करोड़ पे इंटरेस्ट लिया है 2010-11 से 2014-15 तक। सवाल उठता है कि ये जो चार करोड़ rahul gandhi जी ने एडवांस प्रॉपर्टी पेमेंट दी थी, was it for earning interest, was it a interest earning deposit और was it a payment for these properties? ये इंटरेस्ट अर्निंग मनी था या ये एडवांस पेमेंट प्रॉपर्टी के लिए था? क्योंकि दोनों एक साथ नहीं हो सकती। आप एडवांस पेमेंट प्रॉपर्टी के लिए देंगे, सात करोड़ की प्रॉपर्टी आपके पास है तो कोई इंटरेस्ट क्यों देगा? तो आप चार करोड़ पे इंटरेस्ट क्यों ले रहे थे? तो ये पैसा पेमेंट किसने किया इन दोनों कमर्शियल प्रॉपर्टीज का? और यूनिटेक, ये नाम मैंने बहुत एम्फेसिस के साथ क्यों कहा? आपको याद होगा यूनिटेक की एक सब्सिडियरी बॉडी है यूनिटेक वायरलेस, जिसका नाम टू जी स्कैम में आया था, खरबों रुपए बनाए थे, नौ हजार करोड़ की प्रॉपर्टी बन गई थी रातों रात, और ये पूरा विषय सीएजी में आया था। मैं आपको टाइमलाइन दूंगा तो आपको आश्चर्य होगा। अक्टूबर 2009 में सीबीआई रजिस्टर करती है केस टू जी स्पेक्ट्रम का। अक्टूबर 8 2010 को सुप्रीम कोर्ट कहती है कि यूपीए की सरकार सीएजी की रिपोर्ट सबमिट करे, और अक्टूबर 2010 में ही rahul gandhi ये दो प्रॉपर्टी खरीदते हैं। और किससे खरीदते हैं? जिसके खिलाफ सीएजी की रिपोर्ट है, जिसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है, उसी यूनिटेक से खरीदते हैं। और यूनिटेक का जो डायरेक्टर थे संजय चंद्रा, वो जेल में बंद थे, वो 2012 में छूटते हैं। ये सब कैसे हुआ? या आप उन्हीं की प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं, चार करोड़ उन्हीं से आप जो एडवांस पेमेंट दिखा के इंटरेस्ट ले रहे हैं, ये क्या हो रहा है? Who will answer this? तो हमने पावा का दिखाया, फार्म हाउस दिखाया, यूनिटेक वाली जो कमर्शियल प्रॉपर्टी गुरुग्राम में है वो दिखाया। अब आइए बैकऑप्स। इतना ही काफी नहीं है, ये हिंदुस्तान में ही केवल काला धन हो इतना काफी नहीं है, उसके लिए कुछ बाहर भी तो होना चाहिए। जीजा जी का तो लंदन के हर गली में घर है। तो rahul gandhi जी ने 2004 में अपने इलेक्शन एफिडेविट में डिस्क्लोज किया कि बैकऑप्स लिमिटेड में उनकी प्रॉपर्टी है लंदन में, और three of its European accounts, उसमें तीन यूरोपियन अकाउंट्स में उनने इन्वेस्ट किया है, जो कि एचएसबीसी यूके का है। एचएसबीसी कहने से आप लोग बहुत कुछ समझते हैं, तो एचएसबीसी यूके में उनकी रकम है, ये डिस्क्लोज उन्होंने 2004 के एफिडेविट में किया। फिर दिखाया गया बाद में कि this Backops, this firm was reportedly dissolved in 2009। 2009 में डिसॉल्व हो गया, क्योंकि 2009 में फिर से चुनाव आ गए, फिर से नॉमिनेशन भरना पड़ेगा, ठीक नॉमिनेशन से पहले वो डिसॉल्व हो गया। According to the affidavit of 2004, ये बैकऑप्स लिमिटेड जो लंदन वाली थी, उसमें rahul gandhi जी का 83% स्टेक था, 83% स्टेक। अब सवाल उठता है, और this company had filed its last balance sheet in 31 March 2010। सवाल उठता है अगर ये 2009 में बंद हो गया तो ये 83 परसेंट स्टेक जो rahul gandhi जी के पास था, उसे अगर बेचा गया होगा तो कुछ अर्न भी हुआ होगा, उसको कहां शो किया गया? बेचा नहीं गया 83 परसेंट स्टेक तो वो 83 परसेंट कहां चला गया? ऑफ कोर्स 83 परसेंट स्टेक किसी को दिया गया होगा, एवज में पैसे आए होंगे। ये पैसे अगले बार 2009 के इलेक्शन एफिडेविट में क्यों नहीं थे? So what I talked about, hiding facts from election affidavits. You earn through dubious land deals, you earn through your farmhouse by profiteering from the scams, you earn through dubious companies by in fact acquiring commercial properties even without paying money for them, and then you hide all these real facts from the election commission by not showing this in the affidavit. देखिए, आज एक बात स्पष्ट हो गया है कि जहां तक rahul gandhi जी का सवाल है, जीजा और साले दोनों पर्यायवाची शब्द हैं। राहुल और रॉबर्ट बोथ आर सिनोनिमस। आप रॉबर्ट कहेंगे तो राहुल समझ सकते हैं, राहुल कहेंगे तो रॉबर्ट समझ सकते हैं। तो रॉबर्ट और राहुल अलग-अलग नहीं है, दोनों एक हैं, दोनों का एक ही मॉडस ऑपरेंडाई है। और जो हम पहले रॉबर्ट रॉबर्ट करते थे, मुझे तो लगता है रॉबर्ट राहुल राहुल करते हैं। राहुल से ही रॉबर्ट ने सीखा है ये सब, और रॉबर्ट केवल उनकी एजेंसी के रूप में काम कर रहे हैं। असली गुनहगार तो rahul gandhi ही हैं। हमने कुछ सवाल उठाए हैं और हम इतना कहना चाहते हैं अंत में कि राहुल जी, आप बताइए, आपने इतने वर्षों तक जो चौकीदारों को ठगने की कोशिश की है, सारे एजेंसीज ये चौकीदारी तो हैं, ईडी, इनकम टैक्स, सीबीआई, इन सब चौकीदारों को ठगने की कोशिश की है। अब ऐसा चौकीदार आया है जिसको आप ठग नहीं सकते। इसलिए अगर तथ्यों में कहीं गलती है तो हम चैलेंज करते हैं, आप डिफेमेशन करके दिखाएं। हम सबूत देते हैं, आप डिफेमेशन करके दिखाएं। नहीं कर सकते हैं डिफेमेशन तो आप जवाब दें, क्योंकि चुनाव है और आप पुनः एफिडेविट भरने वाले हैं। Thank you friends. Any question? I think everything is clear because हमने समझा दिया सब कुछ। Thank you.